नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? आशा है कि सब अच्छे और बढ़िया है। मुझे लंबे समय के बाद इस वीडियो बनाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत लगती है, क्योंकि कुछ ट्रेडर्स की रोज़ की कमाई के कुछ बड़े स्क्रीनशॉट दिखाकर लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। मेरे एक दोस्त ने सोशल मीडिया पर कॉल टिप्स के भरोसे ऑप्शंस में लगभग आठ लाख रुपए खो दिए हैं। इसलिए नए ट्रेडर्स और जो ट्रेडिंग में पैसे खो रहे हैं, उनके लिए आइए शुरू करते हैं हमारी नई वीडियो सीरीज। ध्यान रखें कि उन सभी दोस्तों के लिए जो मार्केट में पैसा खो रहे हैं। इस वीडियो सीरीज में हम risk management, टाइम मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट पर चर्चा और सुधार करेंगे। बहुत से लोग कम समय में हाई प्रॉफिट से प्रभावित हो जाते हैं और प्रॉपर सेटअप के बिना ऑप्शंस में ट्रेडिंग करना शुरू कर देते हैं। कुछ ट्रेडर्स इंडिकेटर्स के आधार पर ट्रेडिंग कर रहे हैं। ध्यान रखें, इंडिकेटर्स बताते हैं कि क्या हुआ, वे यह नहीं दिखाते कि क्या होगा। इंडिकेटर्स बाजार का ट्रेंड, मोमेंटम दिखाते हैं। ध्यान रखें, जैसे जैसे समय कम होता जाता है, जोखिम बढ़ता जाता है और ऑप्शन बायर्स ऑप्शन सेलर्स की तुलना में अधिक जोखिम लेते हैं, क्योंकि वे अंडरलाइंग एसेट को एक निर्धारित मूल्य पर खरीदने या बेचने के लिए बाध्य होते हैं, जबकि ऑप्शन सेलर्स कॉन्ट्रैक्ट के विपरीत पक्ष को पूरा करने के लिए बाध्य होते हैं यदि बायर अपने कॉन्ट्रैक्ट का उपयोग करना चुनता है। इसके अतिरिक्त कॉन्ट्रैक्ट खरीदार आमतौर पर कॉन्ट्रैक्ट के लिए एक प्रीमियम का भुगतान करते हैं, जो धूप सकता है यदि कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर्स हो जाता है, जबकि विकल्प विक्रेता इनकम के रूप में प्रीमियम प्राप्त करते हैं। दोस्तों, सरल परिभाषा में स्टॉक मार्केट निवेश स्टॉक खरीदने और बेचने से पैसे कमाने का एक तरीका है। इसमें इनकम कमाने के उद्देश्य से सार्वजनिक रूप से कारोबार करने वाली कंपनियों के शेयर खरीदना और बेचना शामिल है। लेकिन बिना समझे शेयर मार्केट में निवेश करना जोखिम भरा हो सकता है और उचित समझ और सेटअप के साथ यह निवेशकों को समय के साथ पैसा बनाने का अवसर भी प्रदान करता है। प्रॉपर फाइंडिंग और समझ के साथ शेयर मार्केट में निवेश आपके धन को बढ़ाने का एक शानदार तरीका हो सकता है। दोस्तों, यह समझने के लिए कि यह कैसे काम करता है, स्टॉक ट्रेडिंग की मूल बातें जानना महत्वपूर्ण है, जैसे स्टॉक क्या है, उनकी कीमत कैसे तय की जाती है और कौन से कारक उनकी कीमतों को प्रभावित करते हैं। उपलब्ध विभिन्न प्रकार के निवेशों को समझना और यह समझना भी महत्वपूर्ण है कि वे आपके वित्तीय लक्ष्यों तक पहुंचने में आपकी सहायता कैसे कर सकते हैं।
इन विषयों के बारे में सीखकर और संभावित निवेशों पर सावधानी से शोध करके आप शेयर मार्केट में एक सफल निवेशक बन सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम अधिक वित्तीय परिभाषाओं के बारे में बात नहीं करेंगे। हम उन सभी के लिए वीडियो श्रृंखला बनाएँगे जो उचित ज्ञान और जोखिम को कम करके इन्वेस्ट करना चाहते हैं। इससे पहले कि आप निवेश करना शुरू करें, शेयर मार्केट और उपलब्ध विभिन्न प्रकार के निवेशों के बारे में खुद को शिक्षित करना महत्वपूर्ण है। दोस्तों, इससे पहले कि आप निवेश करना शुरू करें, स्पष्ट निवेश लक्ष्यों को निर्धारित करना महत्वपूर्ण है। अपने इन्वेस्टमेंट गोल्स को निर्धारित करते समय अपनी जोखिम सहनशीलता, समय क्षितिज और वित्तीय स्थिति पर विचार करें। दोस्तों, आइए चर्चा करते हैं कि यदि कोई डीमैट खाता खोलता है, कितना जोखिम उठा सकता है। आम लेमैन लैंग्वेज में कोई सोचता है कि म्यूचुअल फंड में जोखिम कम होता है, सिंगल स्टॉक में जोखिम का अगला स्तर होता है। फिर फ्यूचर फ्यूचर की तारीख में एक विशिष्ट एसेट जैसे कमोडिटी या मुद्रा के लिए जोखिम का अतिरिक्त स्तर है। ऑप्शन में इनकम अधिक मिलेगा, लेकिन जोखिम अधिक है। म्यूचुअल फंड मार्केट का जोखिम वहन करते हैं, क्योंकि फंड की होल्डिंग के प्राइस में टोटल मार्केट में बदलाव के साथ उतार चढ़ाव हो सकता है। इसके अतिरिक्त खराब फंड प्रबंधन के कारण खराब प्रदर्शन का जोखिम भी है। पहला सरल और आसान है म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड केवल मार्केट का जोखिम वहन करते हैं, क्योंकि फंड की होल्डिंग के प्राइस में समग्र मार्केट में बदलाव के साथ उतार चढ़ाव हो सकता है। इसके अतिरिक्त खराब फंड प्रबंधन के कारण खराब प्रदर्शन का जोखिम भी है। इंट्राडे ट्रेडिंग में सिक्योरिटीज की तेजी से और बार बार खरीद और बिक्री के कारण महत्वपूर्ण वित्तीय नुकसान का जोखिम होता है। इंट्राडे ट्रेडिंग एक ही कारोबारी दिन के भीतर फाइनेंशियल एसेट को खरीदने और बेचने को संदर्भित करता है। इंट्राडे ट्रेडर्स का उद्देश्य अल्पकालिक प्राइस मूवमेंट से इनकम प्राप्त करना है और आमतौर पर ट्रेडिंग निर्णय लेने के लिए तकनीकी विश्लेषण का उपयोग करते हैं। दूसरी ओर, फ्यूचर्स ट्रेडिंग भविष्य की तारीख में एक स्पेसिफिक एसेट के लिए कॉन्ट्रैक्ट्स खरीदने और बेचने को संदर्भित करता है। फ्यूचर्स ट्रेडर्स का लक्ष्य अंडरलाइंग एसेट में प्राइस मूवमेंट से इनकम होता है और वे आमतौर पर व्यापारिक निर्णय लेने के लिए टेक्निकल एंड फंडामेंटल एनालिसिस दोनों का उपयोग करते हैं।
फ्यूचर्स ट्रेडिंग में अंडरलाइन एसेट में प्राइस में उतार चढ़ाव के कारण नुकसान का जोखिम होता है, साथ ही प्रतिपक्ष के अपने दायित्व पर डिफॉल्ट होने का जोखिम भी होता है। ऑप्शंस ट्रेडिंग risk management और फ्लेक्सिबिलिटी एंड लीवरेज के कारण पोटेंशियली रूप से इनकम कमाने के लिए एक उपयोगी टूल हो सकता है। ऑप्शंस ट्रेडिंग में अंडरलाइन एसेट में कीमतों में उतार चढ़ाव के साथ साथ ऑप्शंस रणनीतियों की अतिरिक्त जटिलता और ऑप्शंस के एक्सपायर होने की संभावना के कारण नुकसान का जोखिम भी होता है। मार्केट में शामिल होने से पहले विकल्पों की अच्छी समझ होना महत्वपूर्ण है। ऑप्शंस के मैकेनिक्स को समझना और उन्हें प्रभावी ढंग से कैसे उपयोग करना चुनौतीपूर्ण हो सकता है और गलतियां महंगी हो सकती हैं। ऑप्शंस की समाप्ति तिथि होती है, जिसका अर्थ है कि वे आम तौर पर लंबी अवधि के निवेश के बजाय शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए उपयुक्त होते हैं। कुल मिलाकर ऑप्शन ट्रेडिंग जोखिम को प्रबंधित करने और संभावित रूप से इनकम कमाने के लिए एक उपयोगी टूल हो सकता है, लेकिन जोखिमों को समझना और स्टार्ट करने से पहले अच्छी तरह से सूचित होना महत्वपूर्ण है। दोस्तों, सभी risk and profit factors and all aspects of market पर हम अगले आने वाले वीडियो में सभी उचित डिटेल्स और चार्ट के साथ चर्चा करेंगे। अभी के लिए हम इस वीडियो को लंबा नहीं करेंगे और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक कृपया सब्सक्राइब करें और अपने उन सभी दोस्तों के साथ शेयर करें जो बाजार की समझ न होने के कारण पैसे खो रहे हैं। धन्यवाद।